दोस्तों, आज हम लेकर आ गए हैं एक और एप्पल की कॉपी वॉच और जिसका नेम है T800 ultra. तो जो लोग बहुत ही कम प्राइस में एक apple watch ultra purchase करना चाहते हैं, यानी एप्पल अल्ट्रा वॉच की एक कॉपी वाली वॉच को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन आप लोग के लिए हो सकता है। बट आज की इस वीडियो में हम लोग चेक करेंगे कि एक्चुअली में ये वॉच हमें कैसी मिलती है, कैसा यहाँ पर इसका परफॉर्मेंस रहता है, कैसे ये चलती है, सारी चीज़ों की बात करेंगे, कैसी डिस्प्ले मिलती है और ओवरऑल बॉक्स कंटेंट हमें क्या क्या देखने को मिल जाता है। तो करते हैं वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो बॉक्स आप लोग देख सकते हैं T800 ultra की कुछ इस तरीके से मिलती है और वायरलेस चार्जिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। 1.99 इंचेस की यहाँ पर इन्फिनिटी डिस्प्ले मिलती है आपको बहुत ही कम प्राइस के अंदर। और इधर आप लोग देखेंगे तो बैक साइड में यहाँ पर इसका नेम लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जिंग का जिस तरीके से आपको यहाँ पर चार्जर मिलने वाला है वो यहाँ पर दिख जाता है। तो ज़्यादा देरी नहीं करते हैं और बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। और ओपन करते ही सबसे ऊपर यहाँ पर हमें यूज़र मैनुअल देखने को मिलता है, जो कि हमें बिल्कुल भी यहाँ पर समझ नहीं आने वाला है, क्योंकि ये जो है चाइनीज़ वॉचेस होती है और यहाँ पर सारी चीज़ें इस साइड तो आपको चाइनीज़ में लिखी हुई मिलेगी जहाँ पर आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। बट बैक बैक साइड में आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको कहीं पे दिक्कत आती है तो आप इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो इसको फ़िलहाल के लिए मैं साइड में करता हूँ और इसके नीचे आप लोग देखेंगे यहाँ पर आपको इसका बैंड रखा हुआ मिल जाता है, जो कि आप लोग देखेंगे ओशियन बैंड है। और उसी के नीचे यहाँ पर वायरलेस चार्जर है, जैसा मैंने आप लोगों को बताया, तो इसके थ्रू आप इसको चार्ज कर पाएंगे। और इस साइड रखी हुई मिल जाती है हमारी वॉच, जिसकी हम बात करेंगे, और बॉक्स के अंदर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो ओवरऑल वॉच के ऊपर आते हैं और इसके ऊपर जो रैप है इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। सो वॉच के ऊपर से मैंने रैप को रिमूव कर लिया है। साइड आप लोग देखेंगे स्पीकर ग्रिल मिल जाता है, यानी आप इससे कॉलिंग कर पाएंगे। यहाँ पर आपको एक एडिशनल बटन दिया गया जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर मतलब एग्जैक्ट कॉपी करने की कोशिश की है। यहाँ पर माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। इस साइड एक बटन मिलता है, बीच में एक और माइक्रोफोन है और यहाँ पर आपको क्राउन भी देखने को मिल जाता है। बैक साइड से बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे क्योंकि ये एक चीप वॉच है तो यहाँ पर आपको स्क्रूज जो है ओरिजिनल देखने को नहीं मिलते हैं। यहाँ पर एक यहाँ पर इन्होंने ड्रॉ कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी बटन्स नहीं मिलते हैं जो कि लॉक बटन होते हैं यहाँ पर स्ट्रैप के लिए, तो वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। बाकी बात करें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अल्ट्रा एल्यूमिनियम लिखा हुआ यहाँ पर मिल रहा है, यानी इनका कहने का है कि ये जो है फ्रेम यहाँ पर एल्यूमिनियम का देखने को मिलता है, बट मुझे समझ नहीं आ रहा है। और यहाँ पर मेरे से पावर बटन जो है प्रेस हो गया तो ये वॉच जो है ऑन हो गई है। और ऑन होने के बाद आप लोग देख पा रहे होंगे इसकी जो डिस्प्ले है कितनी ज़्यादा सही लग रही है अभी देखने को।
तो एक बार मैं फिर से दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं आप लोग डिस्प्ले जो है अभी फ़िलहाल के लिए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। बाकी बात कर लेता हूँ और साइड में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई दी है। अब टच रिस्पॉन्स की बात करता हूँ, सामने की तरफ आप लोग देखेंगे यहाँ पर जो टच रिस्पॉन्स है फ़िलहाल के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, काफ़ी फास्टली काम कर रहा है, कोई लैग तो मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कुछ इस तरीके से स्प्लिट स्क्रीन भी हो जाती है। और वॉच फेसेस चेक कर लेते हैं इसमें कौन कौन से वॉच फेसेस हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर मैं इस पर प्रेस करके रख रहा हूँ तो वॉच फेसेस नहीं आ रहे हैं। तो एक बार क्राउन से रोटेट करके देखते हैं, तो क्राउन से यहाँ पर वॉच फेसेस चेंज हो रहे हैं, अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये देख सकते हैं। काफ़ी कमाल का लग रहा है। वैसे डिस्प्ले जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप एक कम प्राइस में बजट में वॉच अगर परचेज़ करना चाहते हैं जो कि एप्पल अल्ट्रा वॉच की कॉपी हो, तो ये ऑप्शन हो सकता है। और इसके अंदर ऑलवेज़ ऑन डिस्प्ले ऑलरेडी लगा हुआ है, तो आप लोग देख रहे हैं जैसे ही डिस्प्ले बंद हो रही है तो ऑलवेज़ ऑन डिस्प्ले आ जाती है। फ़िलहाल के लिए मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर कुछ तीन चार वॉच फेसेस ही हैं जो आ रहे हैं। बाकी ऊपर से नीचे स्वाइप करते हैं तो आपको मैसेजेस देखने को मिलेंगे, जो कि फ़िलहाल के लिए अभी हमने इसको कनेक्ट नहीं किया है। नीचे आप लोग देखेंगे यहाँ पर आपको कॉल की कनेक्टिविटी ऑन या ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले मुझे जो है इसका स्क्रीन की टाइमिंग बढ़ानी होगी, क्योंकि यहाँ पर ऑलवेज़ ऑन डिस्प्ले फटाफट से आ जाता है। तो मैं सेटिंग में जाके सबसे पहले इसका जो स्क्रीन टाइम है उसको मैं इंक्रीज़ करता हूँ। तो चेक में सबसे पहले जो है बैकलिट को यहाँ पर इंक्रीज़ करना है, जो कि पाँच सेकंड है, इसको हम एक मिनट कर देते हैं, जिससे जो हमारी स्क्रीन है काफ़ी देर तक यहाँ पर विजिबल रहे और बंद ना हो। तो अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको टॉर्च मिल जाता है, डी एन डी का मोड मिलता है, एयरप्लेन मोड मिलता है और यहाँ पर सॉन्ग का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर स्टाइल वन का ऑप्शन मिलता है। स्टाइल टू सेलेक्ट करने पर देखते हैं कैसा आता है। तो इधर आप लोग देखेंगे ये मेन्यू स्टाइल की थी, तो मेन्यू स्टाइल में यहाँ पर इस वाले मेन्यू स्टाइल में मेरे को हल्का सा जो है लैग देखने को मिल रहा है, यानी थोड़ा सा आप लोग देख रहे होंगे थोड़ा सा जिटर फील हो रहा होगा। और हालांकि ये काफ़ी चीप प्राइस में मिलता है तो थोड़ा सा जिटर तो यहाँ पर फील होगा। और देखते हैं और भी स्टाइल है कि नहीं यहाँ पर, तो स्टाइल थ्री पे जाता हूँ और इसके बाद देखते हैं। तो ये देख सकते हैं आप लोग मेन्यू स्टाइल, ये भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। यहाँ पर मुझे कोई ऐसा लैग देखने को नहीं मिल रहा है, तो आप चाहें तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे मैसेजेस के लिए इन्होंने जो आइकन यूज़ किया है वो व्हाट्सएप का आइकन है। <laughs> तो ये थोड़ा सा मुझे अजीब लगा। यहाँ पर आप लोग देखेंगे व्हाट्सएप के मतलब आइकन के अंदर आपको मैसेजेस शो कर रहे हैं, पता नहीं कनेक्ट करने के बाद सिर्फ व्हाट्सएप के मैसेज शो करेगा इसके अंदर या फिर और भी मैसेजेस शो करने वाला है। इधर आपको कैलकुलेटर मिल जाता है जो कि आप यहाँ से आसानी से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद गेम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और उसके बाद यहाँ पर से आप कैलेंडर को ओपन कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। और वापस चलते हैं मेन्यू में। यहाँ पर आपको फ़ोन डायलर मिल जाता है, कॉन्टैक्ट मिल जाता है, फ़ोन बुक है, हार्ट रेट सेंटर सेंसर मिलता है, उसके बाद ये है मैसेजेस का एक और ऑप्शन, यहाँ पर आप लोग देख पे देख पा रहे होंगे। तो यानी आपको और भी मैसेज जो आएंगे आपको यहीं पर शो करने वाले हैं। यहाँ से आप सॉन्ग्स वगैरह भी कनेक्ट करने के बाद सुन सकते हैं। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छी यहाँ पर ये smartwatch है, कम प्राइस के अंदर आप चाहें तो इसको परचेज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक एक्शन बटन दिया गया है जिससे आप क्लिक करने के बाद इसमें जो स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं उसमें आप जा सकते हैं। यहाँ से आप लोग देखेंगे सारे स्पोर्ट्स मोड आ गए हैं, तो आप डायरेक्टली इस एक्शन बटन से यहाँ पर स्पोर्ट्स मोड को एक्सेस कर सकते हैं। ओवरऑल बहुत कम प्राइस में यहाँ पर आपको अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है। और उसके बाद अगर बात करूँ परफॉर्मेंस की तो वो भी इतनी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग नहीं है, काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है और स्मूथ भी है काफ़ी। स्टाइल फोर भी यहाँ पर मुझे शो कर रहा है, तो ये भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो ये देख सकते हैं आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पर ये स्टाइल आ जाता है। तो मैं इसको वापस से जो है स्टाइल वन पे सेलेक्ट कर देता हूँ क्योंकि वो मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा था। स्टाइल फाइव भी आ गया है, तो यहाँ आप लोग देखिए बहुत सारे स्टाइल्स हैं। इसको यहाँ पर चूज़ कैसे करना है देख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर स्टाइल फाइव भी काम कर रहा है। उसके बाद देखते हैं और भी है क्या, स्टाइल सिक्स, यानी बहुत सारे मेन्यू स्टाइल हैं यहाँ पर, मुझे पता नहीं था। अब आप लोग देखिए यहाँ पर फिर से मेन्यू स्टाइल जो है बदल गया है, ये देख सकते हैं आप लोग। इस तरीके से आपको ये वाला मेन्यू स्टाइल यूज़ करना है। उसके बाद मैं देखता हूँ और भी मेन्यू स्टाइल है क्या, नहीं अब स्टाइल वन पे आ गया है। तो ओवरऑल वापस से जहाँ पर थे हम लोग वहीं पर ये आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, काफ़ी तेज़ी से काम कर रहे हैं, यहाँ पर कोई लैग नहीं है। और ओवरऑल सारी चीज़ें मुझे अच्छी लगी है। और यहाँ पर सेंसर्स की अगर मैं बात करूँ, जो आपको यहाँ पर हार्ट रेट सेंसर और ये सारी चीज़ें मिलती है, तो, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ वो सारे हार्ट सेंसर्स वगैरह पे आप जो है विश्वास ना करें क्योंकि वो फेक ही होता है इसके अंदर, क्योंकि ये सारे अपने जो है कॉपी वॉचेस होते हैं, इसके अंदर एक्चुअल सेंसर नहीं मिलता है, काफ़ी इसलिए काफ़ी चीप प्राइस में हमें ये वॉचेस मिल जाती है। तो ये सिर्फ और सिर्फ आप लुक के लिए परचेज़ कर सकते हैं, यानी आपको नॉर्मली इसको पहनना है तो उसके लिए ले सकते हैं। अगर आप मेडिकल डिवाइस के लिए आप इसको परचेज़ करते हैं तो मैं आप लोगों को बिल्कुल नहीं बोलूँगा इसको परचेज़ करने के लिए। आप कोई ब्रांड की वॉच परचेज़ कर सकते हैं जो कि आपका एक्यूरेट ब्लड प्रेशर एंड और भी मेडिकल्स के जो भी चीज़ें आप चेक करना चाहते हैं, हार्ट रेट वगैरह, वो अच्छे से वहाँ पर चेक हो जाएगा। बट ये वाली वॉच आप तभी परचेज़ करें कि आप लोगों को अगर एक कॉपी वॉच ख़रीदनी है, आपको एक जस्ट स्टाइल के लिए आपको ये वॉच परचेज़ करना है, तब आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। इस प्राइस में, बहुत कम प्राइस में काफ़ी अच्छी वॉच है, तो आप चाहें तो इसके लिए जा सकते हैं। इसके अलावा और भी अगर कोई एप्पल की कॉपी वॉच मेरे पास आती है तो उसके ऊपर भी मैं डेफिनेटली वीडियो लेकर आऊँगा। और आप लोग मुझे बताइएगा कि अगर आप लोग इसकी कॉलिंग क्वालिटी और ये सब चीज़ें अगर चेक करवाना चाहते हैं तो मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, जहां पर मैं इसको ऐप के साथ में पेयर करूंगा और कॉल क्वालिटी, साउंड क्वालिटी सारी चीज़ें हम लोग टेस्ट करेंगे। सो ओवरऑल फिलहाल फर्स्ट लुक में मुझे जो वॉच है काफ़ी ज़्यादा ठीक लगी है। कम प्राइस के अंदर आप इसके लिए परचेज़ इसको कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।